हालो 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 वियो स्टाट चुनावी मौहौल में किसकी होगी जीत ये सवाल अभी बरकरार है कौन बैठेगा उस राजगदी पर किसका चलेगा देश पर आज जी हां आप सभी जानते हैं कि लोग सबाचुनाव 2019 की शुरवात हो चुकी है 11 एप्रेल को पहला चरन भी हो गया और ऐसे में पहले चरन के बाद देश के प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने सांभलपूर की रैली के दौरान यहां पर उडिशा में बीजेपी की जीत का एला जी हां यहां पर जनता के सामने प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने तमाम बातों का जिकर किया विबक्ष पर सीधा निशाना साधा और यहां पर उडिशा की जीत का भी उन्होंने अलान किया कि किस तरहां से पहले चरन के बाद जो नतीजे उन तक पहुँच रहे हैं जो आकले बताई जा रहे हैं उसमें बीजेपी ही जीतेगी अब यहां पर शेरों की तरहां गरचते देखे गए प्रदान मंतुई नरेंदर मोदी आप देखें आप उनकी ये खास वीडियो ऐसी ही तस्विरे कि जब टीवी के माध्यम से देख के दूसरे हिस्जों में पहुँच रही है तब कई लोगों के होश उड़ रहे हैं बड़े बड़े महा मिलावटियों को इस चौकिदार के लिए आप कास ने उनको समझी नहीं रहा है कि दो इस चौकिदार को इतना प्यार क्यों कर रहा है और उपर से पहले चरण की वॉटिंग में ओडिसा से जो संकेत आए है उसे साफ है कि दिली में फीर एक बार और ओडिसा में भाजपा सरकार ओडिसा में ओडिसा में साथियों ये समर्थन देश इस लिए दे रहा है क्योंकि सभी एक मजबूत और इमानदार सरकार चाहते हैं बेनों और भाईयों हमारे देश में साधनों और संसाधनों की कमी नहीं रही है कमी रही है जन्ता के पैसे के सही इस्तमाल की पहले की सरकारों ने कभी इस पर ध्यान नहीं दिया कि जितने पैसे दिल्ली से भेजे जा रहे हैं उसका लाब आप तक पहुँच रहा है के नहीं पहुँच रहा आप मुझे बताईए सो पैसे बेजने पर अगर आप सिरफ 15-16 पैसी का ही काम करेगा होगा तो यहां विकास हो पाएगा सो पैसे मैंसे पचासी पैसे कोई दलाल अपनी तीजोरी में भर लेगा तो क्या यहां सडके बन पाएगी पूल बन पाएगे अस्पताल बन पाएगे स्कूल बन पाएगे आज हादी के इतने सालों तक यह ब्रस्ता चार चल रहा था लेकिन इसे कोई रोकने वाला नहीं था अम्मोदी की सरकार ने आपके इस चोकिदार की सरकार ने यह ब्यवस्ता बनाई है कि सरकार अगर सो पैसे भेजे तो पूरे सो पैसे देश के गरीबों पर खर्च हो सो के सो पैसे भाई और बहनों इन पाँच सालों में अगर आप इस चोकिदार के साथ खड़े ना होते तो यह संभव ही नहीं था आपके इसी आशिरवात की वज़े से भाजपा की मजबूत सरकार लोक कल्यान और राष्च कल्यान से जुड़े बड़े बड़े काम कर पाई है वरना इससे पहले आपने दिल्ली में एक मजबूर सरकार और ब्रस्ट सरकार भी देखी है ये वो सरकार थी जो आपके मिलने वाली चीनी में गोटाला कर जाती थी ये वो सरकार थी जो आपको मिलने वाले राष्च में गोटाला कर जाती थी ये वो सरकार थी जो किसानों को मिलने वाले यूरिया में गोटाला कर जाती थी ये वो सरकार थी जो जमिन से निकलने वाले खनीजों और कौईले तक्रे में गोटाला कर जाती थी गरीब के लिए बनी हर योजना पर कुछ लोगों की नजर गिद्धों की तरह रहती थी जैसे ही पैसा आया ये लोग आपका पैसा लूटने लग जाते थे क्या आपका ये चौकिदार इसे ऐसे ही देखता रहता क्या मैं तो ठान कर आया था कि इन दलालों से इन ब्रस्टाचारियों का मुकाबला करूंगा साथियों जब इस चौकिदार ने इनके ब्रस्टाचार के कारोबार पर प्रहार किया तो इनको इतना कश्ट हुआ है कभी ये मुझे राष्टे से हटा देने पर तुले हुए है भाई और बहनों ये पहले की ब्रस्ट और कमजोर सरकारों का परणाम है आज जादी के इतने वर्ष बाद भी संपन ओडिजा की जनता गरीब ही गरीब होती चली छेत्र के आधार पर बेदभाव जात पात के आधार पर बेदभाव यही आधार पर बेद वे जात की जनता की ओनन ओड़ा है